दुबई के एक यहां पुलिस के पास दुनिया की सबसे महंगी और लगजरी कारों के लावारिस मिलने की तीन हजार मामले सामने आये हैं दुबई के एक यहरपोर्ट पर पाच करोड की कीमत वाली फरारी सुपरकार लावारिस हालत में मिली कबार की तरह धूल खा रही इस कार के मालिक का नाम का पुलिस को कोई पता नहीं चला और ना ही इसके रजिस्ट्रेशन नंबर की जानकारी हासिल हुई एक के बाद एक ऐसे हजारों मामले सामने आने के बाद ये पता चला है कि ऐसी कारों के लावारिस मिलने के पीछे की वज़ा दुबई का शरियत कानून इस कानून के हिसाब से अगर आप चेक या फिर उधार पर कोई कार लेते हैं और चेक बाउंस हो जाता हैं तो आपको जेल जाना पड़ सकता हैं मज़िदार बात तो ये रही कि कुछ लोगों ने इसी कानून का मज़ाग बना दिया कुछ लोगों ने फरजी चेक बना कर ये कारे खरी दी जमकर इसमें गूमे और जब चेक बाउंस हुआ तो उन्हें लावारी सालत में छोड़कर वहाँ से की रिपोर्ट